हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे सबस्थ होंगे मस्थ होंगे आज मैं बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकिया हूँ जो कि काफी यूजफुल है तो वीडियो को लाज तक जरूर देखना आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी बहु चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो वीडियो काफी यूजफुल है और बहुत सारी टिप्स है तो बिना देर की हुए जहटपड से बताती हूँ सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ब्रोकली की जिसका भी सीजन है मार्केट में बहुत जादा आ ना देजिए उसके बात अगर आपके पास यह नहीं है तो आप शिल्वर फाईल को लीजिए और शिल्वर फॉयल को डंठल में लगा दीजिए इस तरह से लगा कि आप रख देंगे आप बिना कर रख की हूए शिर्फ लुर में लगा देंगे तो यह बहुत दिनों तक इससे ही फेक देते हैं यह काफी यूसफुल है इसको आप इस तरह से कट कीजिए इसमें तीर निशान लगा दीजिए दो निशान लगा दीजिए जितना आपको चाहिए इस तरह से हमने इसको काट लिया लेकिन मैं हमारे घर में सोती है इधर उतर उतर फड़ी रहते हैं उसको इस तरह से इकटे के लिए कम जगह में आ जाएंगी और इधर उदर गिरैंगी नहीं बैंची आएंगी नहीं भर को गंदा भी होने से मतलब यह बचेगा तो इस तरह से आप छोटी चोटी डिपी शी दवाईयों की जो होती हैं सब को इस तरह से अच्छे से चोटी सी जगह में बहुत सारा शामान भी आजाता है देखने में भी अच्छा लगता है और यह शुरक्षित भी रहता है आप इसे उठा कर कहीं भी रख दीजिए किसी कोने में साइड में डाल दीजिए आपको जब चुरूत है तब आप इसे यूज कीजिए अब हम बात कर है थार्ड ट्रिप की जो कि हमारे ताले होती है इस में बड़ी जल्डि से शर्डी लग जाती है नमीं आ चीड़े हैं तो इस तरह से आपको लहसों लेना है जो इसका लहसों Serve भूला उसको निकाल कर फेग दीजिए और जो अच्छी कनियों हो ती है उनको इस तरह से 3-4 पीश निकालिए और डाल दीजिए आप साबूत भी इसमें डाल सकते हैं तो इस तरह से रहर दाल है मारी यह मूंग दाल है जो कि लंब टाइम से रखी हुई है तो इस तरह से यह स्टोर रहती है तेश पत्ता लाउं के अलामा नमक के अलामा आप लहशुन को भी डाल सकत सकते हैं को है तो काफी यूसफुल टीप्स है तक करते हैं जो कि हमारे यह क्रासर होते कंगे अभी कभी चलता रहीं घीश चाते हैं वह पहुत कीक्षय करते हैं लेकिन और शिलोर फाइल को सिलोर अगर इस यह फेक देसको आप लीजिए ईकठा की कीजिए और इसको अच्छे से गोले बनाकर इस तरह से आप कद्दुकस कीजिए तो आपका जो इस तरह से कद्दुकस करेंगे बहुत ही अच्छे से कद्दुकस हो जाता है इस साप भी हो जाता है और इसकी धार जो है बहुत ही तेज हो जाती है क्योंकि से लोर फाइल काफी इस तरह से आपको मिक्सी की जार तेज करना है, चाकू की धार तेज करना है, क्रसर की धार तेज करना है, कद्दुकस की, किसी भी चीज की धार को तेज करना है, तो इस तरह से देखें कितनी जल्दी कद्दुकस हो गया, यह काफी यूजफुल है, बहुत ही अच्छे से धार हो जाती है और यह जब अच्छे से चोटीöt चोटी टुकोड़ों में कट होता है उतनी ही जादा इसकी धार तेज होती है और यह sap भी हो जाता है जैसे देखिए हम मैं रोज युज करती हुँ लेकिन काफीं पुराना है तो इस तरह से जरूर ट्राइए करें और अगले टिप्स हमारी जूना को लेकर है जो कि हम बरतन माजते हैं और या बिल्कुल फेकने लाइक हो गया है लेकिन मैं इसको यूजफुल बनाऊंगी किस तरह से इसमें जो है बहुत सारे कच्रे घुष जाते हैं तो इसको जब हम जलाते हैं तो सारे डस्ट एक तो जल जाते हैं उसके बाद जो छोटे-छोटे कड़ होते हैं वो निकल जाते हैं तो इस तरह से जो जूना होता है ये काफी दिनों तक आप लंबे टाइम तक इसको यूज़ कर सकते हैं थोड़ा पुराना हो गया है तो इस तरह से आप इसे जला है और यूज़ फूल हो जाता है तो देखे थोड़ी देर भी सेकंडों में ही ये बस ठंडा हो गया अब इसको हम सारे कचरे जो हम इस तरह से जाड़ देंगे शारे कचरे जल गए जो भी बचे इसमें छोटे-छोटे कर गिर गया ये बहुत ही उसको आप ज़रूर पज्यों को जब हम काटते हैं तो इसको किस तरह से हमें इनकी सफाई करना है क्योंकि इन्हें उबालेंगे तो इनका टेस्ट खराब हो जाएगा और काटके जब हम डारेक्ट बनाएंगे तब भी इसमें कीड रह जाएंगे तो हमें लेना है थोड़ा सा गुनगुना पान और इस तरह से बड़े बड़े पत्तों को हमें वास कर लेना है इस तरह से धूलेंगे तो इस सारे गुंगुने पानी में आपको इस तरह से डूबोना है और फिर इसे निकाल लेना है पत्ले पत्ते जब होते हैं तो इसके सारे कीडे मकोडे जो भी होंगे वह अपने आप न आते हैं तो इसमें पानी जो है छूड़ जाता है जिसे कि सब्जियां पकती है तो थोड़ा गीली हो जाते हैं तो बिल्कुल भी गीला नहीं होता है इसलिए आप जब भी सब्जियों को काटे गुन-गुने पानी में इस तरह आप इसे बस छोड़के बस तुरंत निकाल ले सकते हैं बिल्कुल भी बीना टेंशन लिए आप इस तरह से इसको ट्राइ कर सकते हैं यह काफी यूजफुल है तो वीडियो हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना और कुग वेजित मंचु में पसाज के लिए इतना ही आप मिलूंगे नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवादा